तो फ्रेंड्स, यह चीज़ नींबू के पौधे को एक ही बार में फल फूल से भर देगी। यदि आपके lemon plant पर, नींबू के पौधे पर फल फूल नहीं आता है तो इस चीज़ के प्रयोग से आपके नींबू के पौधे पर भरपूर नींबू आने लगेगा, फल फूल आने लगेगा। तो वीडियो में जानेंगे आखिर ये चीज़ है क्या और इस चीज़ का प्रयोग हम अपने नींबू के पौधे में कब और कैसे करेंगे। ये जो आप हमारा नींबू का पौधा देख पा रहे हैं, हमारे छोटे से ही नींबू के पौधे पर बहुत सारे छोटे-छोटे नींबू आए हुए हैं, फल फूल आया हुआ है। अगर आप लोग भी चाहते हैं आपके नींबू के पौधे पर इस तरीके से फल फूल आए तो ये वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। स्वागत है आपका Farming Tips यूट्यूब पर। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो आप लोग हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके शेयर कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं वीडियो की शुरुआत कर देता हूँ। फ्रेंड्स, यदि आपके नींबू के पौधे पर, lemon plant पर फल फूल नहीं आ रहा है, उस स्थिति में आपको नींबू के पौधे में सबसे पहला काम करना है गमले की मिट्टी की गुड़ाई। अगर पौधा ज़मीन पर है तो आपको पाँच से सात इंच गहरी गुड़ाई करनी है। अगर पौधा गमले में है तो आपको दो से तीन इंच गहरी अच्छे से गुड़ाई कर देनी है। अगर मिट्टी में खरपतवार है, घास फूस है, तो उसे आपको निकाल देना है, क्योंकि ये खरपतवार मिट्टी की एनर्जी को बेकार में ही वेस्ट करती हैं। तो इस तरीके से आपको जो है गमले की मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर देनी है। अगर मिट्टी में ढेले बन रहे हैं तो उन्हें आप तोड़ लीजिए और इस तरीके से आपको जो है मिट्टी को अच्छे से भुरभुरा बना लेना है। उसके बाद आप जो है गमले की मिट्टी में कम से कम पाँच से सात घंटे की हवा और धूप लग जाने दें। तो फाइनली हमने यहाँ पर गुड़ाई कर दी है। अब आपको जो दूसरा काम करना है उसके लिए फ्रेंड्स आपको ये सफ़ेद कलर की चीज़ लेनी है। यह है फ्रेंड्स एप्सम सॉल्ट। जब गमले की मिट्टी में पाँच से सात घंटे की धूप लग जाए उसके बाद आपको एप्सम सॉल्ट लेना है और जो गमले की मिट्टी है जो हमने गुड़ाई की हुई थी उसी मिट्टी के ऊपर आपको एप्सम सॉल्ट डाल देना है। ये आपको कम से कम पाँच ग्राम लेना है और गमले की जो मिट्टी है उसकी ऊपरी सतह पर आपको इस तरीके से एप्सम सॉल्ट को अच्छे से बिखेर देना है, डाल देना है। हमने यहाँ पर एप्सम सॉल्ट अच्छे से डाल दिया है। इससे हमारे नींबू के पौधे को यह फ़ायदा होगा, पौधे पर अच्छा फल फूल बनेगा और पौधा जो है काफ़ी अच्छे से ग्रोथ भी करेगा।
उसके बाद आपको जो तीसरी चीज़ लेनी है वो है फ्रेंड्स प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद। ये चॉकलेटी कलर की होनी चाहिए, तभी ये प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद होगी। अगर आपके पास गोबर खाद अवेलेबल नहीं है तो आप बर्मी कंपोस्ट या फिर कंपोस्ट यूज़ कर सकती हैं। गोबर खाद हमने यहाँ पर आधा के जी ली है और इसे भी आपको इस तरीके से आपको नींबू के पौधे में अच्छे से डाल देना है। अगर पौधा ज़मीन पर है तो आप जो है गोबर खाद कम से कम एक के जी लीजिएगा और इस तरीके से आप जो है नींबू के पौधे में अच्छे से गोबर खाद को भी ऐड कर देंगे। उसके बाद आपको जो है इसमें वाटरिंग कर देनी है। वाटरिंग आपको किसी हज़ारे या फिर ऐसी चीज़ से करनी है जिससे जो हमारे गमले की मिट्टी है वो उखड़े नहीं। गोबर खाद के यूज़ से हमारे जो पौधे की ग्रोथ है वो अच्छे से होती रहेगी और पौधे को धीरे-धीरे न्यूट्रिएंट्स और पोषक तत्व मिलते रहेंगे। गोबर खाद में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कि नींबू के पौधे के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो इस तरीके से आपको वाटरिंग कर देनी है। उसके बाद आपको चौथा काम करना है, एक स्प्रेयर लेनी है और उस स्प्रेयर बॉटल में आपको एक लीटर फ्रेश पानी भर लेना है, ताज़ा पानी भर लेना है। उसके बाद आपको एप्सम सॉल्ट लेना है। एप्सम सॉल्ट आपको एक चम्मच लेना है और एक लीटर पानी में आपको एप्सम सॉल्ट को अच्छे से डाल करके उसे अच्छे से मिक्स करना है, उसे घोल लेना है। चलिए जल्दी से मैं इस स्प्रेयर में एप्सम सॉल्ट को अच्छे से डाइल्यूट किए लेता हूँ, मिक्स किए लेता हूँ। इस तरीके से आपको जो है एप्सम सॉल्ट को स्प्रेयर में अच्छे से सेक करना है, उसे डाइल्यूट कर लेना है। इसे आपको पाँच से सात मिनट तक इसी तरीके से सेक करना है। उसके बाद आपको अपने नींबू के पौधे पर इस तरीके से इसका स्प्रे कर देना है। इसका स्प्रे करने से हमें यह फ़ायदा होगा, जो हमारे lemon plant की लीव्स हैं, नींबू के पौधे की पत्तियाँ हैं, वो पीली होकर के नहीं गिरेंगी। इसके अलावा एप्सम सॉल्ट के स्प्रे से हमारे नींबू के पौधे पर फल फूल इंक्रीज होगा और हमारे नींबू के पौधे पर बहुत अच्छा फल फूल आएगा, नींबू आएगा। तो इस तरीके से आपको जो है अपने पूरे ही नींबू के पौधे पर एप्सम सॉल्ट का अच्छे से स्प्रे कर देना है। फाइनली फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर अपने नींबू के पौधे पर जो है एप्सम सॉल्ट का अच्छे से स्प्रे कर दिया है। इस तरीके से आपको जो है अपनी नींबू के पौधे पर अच्छे से स्प्रे कर देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप जो है गमले में लगे हुए नींबू के पौधे से बहुत अच्छे नींबू ले सकते हैं, फल फूल ले सकते हैं। इस तरीके से आपका भी जो है नींबू का पौधा एक ही बार में फल फूल से, नींबुओं से भर जाएगा।
अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और वो लोग भी गमले में लगे हुए नींबू के पौधे से कुछ इस तरीके से भरपूर नींबू ले सकें, फल फूल ले सकें। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो फ्रेंड्स आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर मुलाकात होगी किसी नए वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.